LO statement 20 के बाद कुछ लोग सोचेंगे कि अब हम रिलैक्स हैं, अब हमें पढ़ाई का इतना टेंशन नहीं है। लेकिन देखिए दोस्तों, एकेडमिक ईयर 2021 और 21-22 के बीच में ये ब्रिज था, ये जो कोर्स था ये Bridge Course नाम था इसका। तो ये हमने जो भी गैप्स थे इसको भरे हैं और अब सही मायनों में हमें 21 और 22 इस ईयर की स्टडी जो है उस स्टडी पे हमें फोकस करना है। आपका पूरा academic course, grammar, composition, question papers सब आपको हम इस चैनल पे अवेलेबल कराने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे साथ। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो BR sir, सबको पढ़ा देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं LO statement 20। LO statement 20 में finite verbs, infinitives, participles, gerund, determiners, इन चीज़ों पे फोकस किया गया है, जो कि सारी कंसेप्ट मैं आपको अलग-अलग वीडियोस में आगे समझाने वाला हूँ। लेकिन अभी के लिए हम देखते हैं practice. Complete the sentences by filling the proper finite form of the verb. देखिए यहाँ पर हमें ये ब्रैकेट्स में कुछ वर्ब्स दिए हैं और जिनका हमें सही से यूज़ करना था, जो कि मैंने आपको सॉल्व करके दिया है। तो एक एक करके समझिए। Children played on the ground, देखिए प्ले का जो यूज़ करना था फॉर्म वो हमने किया played on the ground yesterday. ये जो वर्ड है यस्टरडे, इसके वजह से हमें पता चला कि ये पास्ट टेंस है। Second, we will learn future tense, तो विल के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है। स्वाति मेक्स लवली डिशेस, देखिए सिंपल प्रेजेंट टेंस, तो यहाँ पर वर्ब के आगे एस या ई एस लगता है। Fourth, James wrote all the correct answers in the last exam. देखिए लास्ट एग्जाम की वजह से हमें पता चला ये पास्ट टेंस है। नंबर फाइव, वी आर, देखिए टू बी का सही फॉर्म हमने यूज किया are, we are students of class 10। इसके बाद में हम देखेंगे एक्सटेंशन एक्टिविटी। एक्सटेंशन एक्टिविटी में देखिए find the error from the given sentences and correct them. Error हमको पहचानने थे। तो पहला सेंटेंस है साइंटिस्ट्स इन्वेस्ट। देखिए ये जो है साइंटिस्ट्स, ये प्लूरल है, तो यहाँ पर यूज एस है, ये नहीं लगाना चाहिए था, तो हमने इसको करेक्ट करके दिया है। Shobha type the official letter, तो देखिए शोभा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो सिंपल प्रेजेंट में ये एस लगाना चाहिए था। और ये एवरी डे और ये एवरी डे, इसमें भी बहुत बड़ा फ़र्क होता है, जो कि हमने एक वीडियो के थ्रू आपको समझा दिया है, आप चैनल पे जाके उसको देख लीजिएगा। Number 3, mister Smith forgot, क्या था सही? फॉरगॉट।
Number four, the prince give, तो देखिए क्या था सही, gave gifts to the people in old age. ये ओल्ड एज की वजह से हमने पास्ट टेंस लिया, या फिर यूज टू गिव, दिया करते थे, जो राजकुमार होते थे वो लोगों को पुराने ज़माने में गिफ्ट दिया करते थे। नंबर फाइव, मोहसिन अंडरस्टैंडिंग, तो ये कोई सेंस नहीं बनता। Mohsin understands simple present tense, या फिर Mohsin is understanding present continuous tense. Parallel activity, find whether the underline verbs are finite और not. Underline किए हुए जो verbs हैं वो फाइनाइट है या नहीं हमको पहचानने थे। तो ये देखिए फाइनाइट फाइनाइट फाइनाइट, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। ये जो कैन है ये फाइनाइट नहीं, मॉडल ऑक्सिलरी है, और ये गेव ये भी क्या है, फाइनाइट। ठीक है। Reinforcement, find out the verbs from the sentences and identify the tense. देखिए verbs को पहचानना है और टेंस पहचानना है। तो यहाँ पर वांट्स ये वर्ब है और टेंस कौन सा है, सिंपल प्रेजेंट टेंस। दूसरे सेंटेंस में डेकोरेटेड ये है वर्ब और सिंपल पास्ट टेंस ये टेंस। थर्ड इसमें एंजॉय ये वर्ब है और इसका टेंस है सिंपल प्रेजेंट टेंस। इसके बाद में देखिए नंबर फोर और फिफ्थ, नंबर फोर्थ में वॉच्ड ये वर्ब और टेंस है सिंपल पास्ट टेंस। यहाँ पर राइट्स ये वर्ब और सिंपल प्रेजेंट टेंस ये हो गया tense. Evaluation, find the verb from the given sentences and change it as per the form given in the next sentence. देखिए नेक्स्ट सेंटेंस में हमको दिया है प्रेजेंट टेंस, तो हमने इसको प्रेजेंट टेंस में यूज किया। स्मिता वॉचेस, थर्ड पर्सन, तो यहाँ पर वर्ब के आगे एस लगता है, ई एस लगता है। सेकेंड, द डायरेक्टर होल्ड्स, तो यहाँ पर पास्ट टेंस करना था यूज, तो होल्ड का हो गया held. Number third, Richard plays cricket very well, तो यहाँ पर पर्सन हमें चेंज करना था। तो देखिए रिचर्ड की जगह आए है, तो हमने ये जो रिचर्ड थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो ये एस लगता है वर्ब के आगे, और आए ये है फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, तो इसके आगे एस नहीं लगता है। Number four, the team celebrated its success, तो फ्यूचर टेंस यूज़ करना था, तो हमने किया the team will celebrate its success. Number five, we were making paper boats, ये पास्ट टेंस है, तो हमको यहाँ पर क्या करना है, नंबर चेंज करना है। वी ये प्लूरल है और ही सिंगुलर, तो नंबर चेंज होने की वजह से वर की जगह आ गया was, he was making paper boats. Activity two का practice part, find verbs from these sentences. In sentences में हमको verbs पहचानने हैं and state whether they are finite और नॉन फाइनाइट। वो फाइनाइट है या फिर नॉन फाइनाइट, ये हमें बताना है। तो पहला हमने दिया है वर्ब कौन सा है, फील्ड, और वो है फाइनाइट। दूसरा है शाइनिंग इसी सेंटेंस में, और वो है नॉन फाइनाइट। सेम दूसरे सेंटेंस में बी यह है मेन वर्ब जो कि फाइनाइट है और टू हेल्प यह है नॉन फाइनाइट। तीसरे सेंटेंस में इज़ यह है मेन वर्ब जो कि फाइनाइट है और स्मोकिंग यह है नॉन फाइनाइट। उसी तरीके से नंबर फोर, इसमें वांट यह है मेन वर्ब जो कि फाइनाइट है और टू कंप्लीट यह है नॉन फाइनाइट। यहाँ पर बिकेम यह है फाइनाइट वर्ब और फॉलोइंग यह है non finite verb. Extension activity, fill in the blanks with an appropriate participles. ये ब्रैकेट्स में हमको participles दिए हैं, उनमें से सही हमको यूज करना है। तो पहला देखिए, we entered a remote village leaving the main road. Second, the closed shop will open tomorrow. Number third, not knowing the answers I took help from my teacher. यहाँ से हमने यूज़ किया ये। Number four, the villager spotted an injured tiger. Number fifth, Meera tried, यहाँ पर देखिए ये गलत हो गया है, बेकिंग होना था। Meera tried baking a cake. Next, parallel activity. देखिए पैरेलल एक्टिविटी में क्या करना है, rewrite the following sentences by adding infinitives as shown in the examples. यहाँ पर इन्फिनेटिव ऐड करना है। Lata likes living a healthy life. अब देखिए लिविंग की जगह हमने लिया टू लिव। उसी तरीके से इसमें the teacher tried testing us, तो टेस्टिंग की जगह टू टेस्ट। सेम उसी तरीके से कंपोजिंग, तो उसकी जगह टू कंपोज। कैचिंग, तो यहाँ पर टू कैच। मेकिंग, तो यहाँ पर to make. Reinforcement, underline the gerund and infinitives in the following sentences. देखिए अंडरलाइन करना था जो कि मैंने आपको अंडरलाइन करके दिए हैं, तो इनको आप लिख लीजिएगा। नेक्स्ट एक्टिविटी की तरफ चलते हैं। अभी देखिए नेक्स्ट क्या है, इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन में fill in the blanks with proper non finite verbs. यहाँ पर ब्रैकेट्स में दिए हैं तो उनके हमें non finite verbs correct use करना थे। We are willing to win the game. देखिए टू विन क्या है, non finite. Number two, the lawyer kept explaining the game. Explain की जगह explaining. The shopkeeper wants to make good income. Make की जगह to make. You can make tasty dishes from spoiled milk. Number fifth, Amitabh Bachchan is known for his acting. तो एक्ट की जगह एक्टिंग। एक्टिविटी नंबर थ्री में देखिए, now fill in the correct determiners in the blanks. The principal declared the result. देखिए ये जो ब्रैकेट्स में दिए हैं यहाँ से हमने फिल किए the results. Rashmi bought an umbrella. This book is very interesting. Your voice is melodious. Many species of birds are disappearing from the earth.
Do you have any questions, तो ये हमने सॉल्व कर दिया। Practice, select the proper determiners to complete the sentence. ये जो ब्रैकेट्स में दिए हैं यहाँ से हमको करेक्ट यूज़ करना है। I want to buy some gifts. I did not find anyone here. Only a few students get scholarship. I have many notes of the new currency. These are, sorry, there are many varieties of mobiles in the market. Does anybody know the answer to this question? Extension activity. Complete the sentences by filling the correct determiners. यहाँ पर हमको नीचे ब्रैकेट्स में दिए हैं, इनको हमको इन सेंटेंसेस में यूज करना थे। Very few people can write with the left hand. Everybody is busy watching the match. Rajesh used his knowledge to win the game. Sambhaji will start a new business. Gandhiji believed in the principle of truth. There is a little powder left in the bottle. This year the rain is good. 7 people were appointed in the office. Evaluation में मैच द पेयर्स, यहाँ पर determiners, यहाँ पर एग्जाम्पल्स, तो इनको मैच करना थे। तो डेमोन्स्ट्रेटिव कौन से होते हैं? This, those. Quantifiers little, any, more. Articles ये तो सबको पता है, ए एंड द या फिर दी। देखिए द और दी का भी प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग होता है, जिसके बारे में हम वीडियो लाने वाले हैं जल्द ही। पजेसिव, तो पजेसिव कौन से होते हैं? योर और माय। इस तरीके से सारे LO statements हमने आपको सॉल्व कर दिए हैं, आपका bridge course कंप्लीट हो चुका है। लेकिन ग्रामर के सारे टॉपिक्स हम एक-एक करके कवर करने वाले हैं, आपको चैनल पे बने रहना है। पोएट्री, प्रोज, कंपोजिशन सब कुछ आपको यहाँ पर सीखने को मिलने वाला है। Thank you.